मिन्टु भाई के हर वीडियो में आपने देखा रहेगा कि स्क्रेच रिमूब स्क्रेच रिमूब हमेशा चिलाते हैं लेकिन स्क्रेच गाड़ी के अंदर से जो है जाता ही नहीं है अभी देखें एक नॉर्मल सा स्क्रेच है यह एक दम दाग दिख रहा होगा एक बड़ा से स्क्रेच नहीं है एक दम नॉर्मल से एक दाग है यहां पे भी और एक यहां पे भी बार बार में पॉलिस लेकर रगड़ा जा रहा हो बट यह जाही नहीं रहा तो अगर आप यह सोच रहे हैं कि स्क्रेच रिमूब के तोर पे हम इसके M2R पॉलिस को योज करेंगे तो यह आपके लिए सही नहीं रहेगा यह क्या कोई भी ऐसा पॉलिस आपके स्क्रेच को नहीं खतम कर सकता क्यों काफी सारे क्लिक बेड़ आपको यूटूब के उपर देखने को मिलेगा कोई कॉल गेट से हटा रहा कोई शेंपू से हटा रहा बट नहीं जाता है अब यही M2R का पॉलिस मैंने यहां देखे ले लिया एकदम लाइव पॉलिस लिया अब आपको मैं अपलाय करके दिखाता हूं दाग तो सही हटा दे स्क्रेच तो दूर की बात दाग तक नहीं हटा पा रहे हैं यहां भी देखिए तो एक शाइनिंग के लिए आप इसे उपयोग मिला पॉलिस मत खतम कीजिए जो दाग है यह दाग तो हटा देजे यह तक नहीं जा रहा है यहां भी देखिए सेम सिच्वेशन यहां भी देखिए सेम सिच्वेशन तो दाग को भी नहीं हटा पा रहे हैं यह हलो दोस्तों अगर आप सभी इस दिवाली या धंतेरस कोई भी नोर ना करें, क्योंकि अगर डियो की बोडी देखी जाए तो हर जगा आपको फाइबर बोडी देखने को मिलेगा, हेडलाइट से लेकर बेकलाइट तक पूरी बोडी फाइबर से डिजाइन किया गिया है, तो इनको प्रोटेक्शन एकदम चाहिए, इसकी अच्छी शाइनिंग अगर आप चाहते हैं, इसको अच्छी से रखना चाहते हैं बिना स्क्रेच के, तो उसके लिए माइक्रो फाइबर क्लॉट जो होता है कपड़ा इस चीज को आप जरूर से जरूर ऑनलाइन पर्चेस करें, साथी साथ आपने देखा रहेगा जो मिन्टो भाई हमारे हैं, वो पॉलिश भी सेल करते हैं, तो उनी से मैं ये पॉलिश भी मंगवाया है, ये दोनों भी मैं अन्बोक्स करूँगा, साथी साथ फर्स सर्वीस है, तो ये जो हॉंडा का आप देखें, जैन्वीन इंजन ओइल, जो इसका स्कोटर का स्पेसली आता है, 600 ml, 275 रुपे का, जो इसके अंदर एड करेंगे, अब चलिए इन दोनों प्लास्टिक को आपन करते हैं, आपको दिखाते हैं, माइक्रो फाइबर जो क्लॉथ होता है, यूजफुल है या नहीं, और ये पॉलिस कैसा इसको उप्योग भी करेंगे, तो काफी इंट्रेस्टिंग रहेगा देखना हो, अगर खरीदना चाहेंगे, तो मैं आपको लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूगा, वहाँ से आप खरीद सकते हैं, तो चलिए इसे अ लॉट जो है, एक्तम सफ्ट है, और इसके अंदर चार पैकट आता, प्राइस अगर देखे जाएं तो इसका प्राइस जो है, 260 रुपे 260 रुपे इसका प्राइस है और अलग-अलग एस्ट्रेट के लिए अलग-अलग प्राइस हो सकता है अब चलिए इसे ओपन करने से पहले इसकी पॉलिस की हम ओपनिंग करते हैं देखते हैं मिन्टू भाइस के अंदर हमें क्या-क्या भेज़ें चलिए इसे खुलिए पेकिंग तो काफी शामदार है जिस तरह से दिख रहा है और उन्हेंने बताया था कि इसके अंदर एक पफ आपको भेज देंगा पफ फॉर्म जिससे आप पॉलिस अप्लाइक कर सकते हैं बट मैंने चाहाँ क्यों ना केक अलग से क्लॉथ खरीद लिया जाए इसे मैंने ओपन कर लिया अब देखें इसके अंदर कुछ नहीं है तो जिस तरह से अप्लाइक करने के लिए एक पफ का फॉर्म दिया है इसको पॉलिस लगाने के बाद इस तरह से अप्लाइक किया जाता है बट अभी हम लोग यूज करेंगे इस सॉफ्ट कॉर्टन को और यह मिंटू भाई का है पॉलिस चलिए इसके इस पेपर को हम यहां से हटाते हैं काफी अच्छी पेकिंग दी है कहीं से कोई स्क्रेचेश नहीं बट थुआ सब देखा गया कि इधर से लीक कर रहा था पॉलिस जो है बाहर निकल रहा था इसका वही पॉलिस है देखें मिंटू राहूल भाई का जो चैनल है वहां इसका काफी परमोशन आपने देखा रहेगा वही पॉलिस अब अभी इसका हम कुछ ऐसे बता नहीं सकते हैं जब तक कि इसको अप्लाइ नहीं करेंगे अगर देखें अप्रूवल जो इसको मिला है बाइक पॉइंट मिंटू बाइराहूल जो आपने चैनल देखा रहेगा योट्यूब पे इसका देखें 250 एमेल पॉलिस है अब चली इसको वोश्चिंग के बाद अपलाए करेंगे सर्विस के बाद अपलाए करेंगे और एक फाइनल लुक देंगे स्कूटर का आपको कैसी दिखती है पॉलिष अपलाए होने के बाद उससे पहले चली इसे अभी हम फाइबर को आपन कर लेते हैं तो यह मैक्रो फाइबर वाला जो कपड़ा है इसे आप वोश्ण के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं पॉलिशिंग के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें आपको काफी सारे विरेंड मिल जागा यह काफी पतला है इससे मोटा वाला भी आप लेना चाहते हैं तो वह भी लाइ करते हैं उपर गाड़ी पर्फेक्ट वॉष हो चुकी है अब इसके अंदर पॉलिस का अपलाई करेंगे फॉर्म में पहले लेंगे उसके बाद इसे अपलाई करने के बाद माइक्रो फाइबर जो प्लॉथ होता है उससे हम लोग इसको पॉच्छेंड तो चलिए पूरी बोड़ी में इस M2R पॉलिस को जो हम अपलाई करते हैं और डिरेक्ट आपको रिजल्ट दिखाते हैं इमेज के थुरूर मिन्टु भाई के हर वीडियो में आपने देखा रहेगा कि स्क्रेच रिमूब हमेशा चिल्लाते हैं लेकिन स्क्रेच गाड़ी के अंदर से जो है जाता ही नहीं है अभी देखें एक नॉर्मल सा स्क्रेच है ये एकदम दाग दिख रहा होगा एक बड़ा से स्क्रेच नहीं है एकदम नॉर्मल सा एक दाग है यहाँ पे भी और एक यहां पे भी बार-बार मैं पॉलिस लेकर रगड़ा जा रहा हूँ रगड़ा जा रहा हूँ बट यह जाही नहीं रहा हूँ तो अगर आप यह सोच रहे हैं कि स्क्रेच रिमोवल के तोर पे हम इसके M2R पॉलिस को यूज करेंगे तो यह आपके लिए सही नहीं रहेगा यह क्या, कोई भी ऐसा पॉलिस से आपके स्क्रेज को नहीं खतम कर सकता क्योंकि काफी सारे क्लिक बेट आपको यूटूब के ओपर देखने को मिलेगा कोई कॉल गेट से हटा रहा, कोई शेंपू से हटा रहा बट नहीं जाता, अब यही M2R का पॉलिस में ने यहां देखे, ले लिया, एकदम लाइव, पॉलिस लिया, अब आपको मैं अपलाए करके दिखाता हूँ, दाग तो सही हटा दे, स्क्रेज तो दूर की बात, दाग तक ने हटा पा रहे हैं, यहां भी देखे, तो एक शाइन इसकी मैं तो बात करूँगा ही ने, स्क्रेज मत खतम कीजिए, औल्मुस्ट यह जो दाग है, यह दाग तो हटा देजे, यह तक ने जा रहा, यहां भी देखिए, सैम सिचुएशन, यहां भी देखिए, सैम सिचुएशन, तो दाग को भी नई हटा पा रहे हैं यह, झाल झाल